हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज के वीडियो में मैं आपको M16 royal pass के वीक टू के सारे मिशंस डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा और इजी टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके मिशन जल्दी जल्दी कंप्लीट हो जाएंगे। अगर आपने वीक वन की वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन पर इस वीडियो को देख सकते हो। तो फिर देखते हैं कि वीक टू का फर्स्ट मिशन कौन सा है। तो वीक टू का फर्स्ट मिशन है हंड्रेड आरपी पॉइंट्स के लिए use first aid kit thirty times in classic mode. तो आप देख सकते हो ये है फर्स्ट एड किट। तो टोटल आपको दोस्तों तीस बार ये फर्स्ट एड किट को लगाना है क्लासिक मैचेस के अंदर, रैंक हो या अनरैंक कौन सी भी लगाओ, आपको बस first aid kit total thirty times use करनी है और कितने भी मैचेस में आप कंप्लीट कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि एक मैच में ही करना है। फिर नेक्स्ट मिशन है हंड्रेड आरपी पॉइंट्स के लिए pick up ghillie suit in five matches in classic mode. तो दोस्तों आप ये गिली सूट देख सकते हो, तो ये गिली सूट आपको दोस्तों एयर ड्रॉप के अंदर मिलेगा। तो दोस्तों आपको ये पहनना है या फिर उठाना है। तो फिर आप क्या करो दोस्तों, आप ये स्क्वाड के अंदर करो। अगर आपके कोई भी टीममेट को गिली सूट मिल जाए तो फिर आप भी उससे ले लेना और उठाकर पहन लेना, फिर आपका दोस्तों ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। तो टोटल पांच मैचेस में आपको ये कंप्लीट करना है। फिर नेक्स्ट मिशन है सेवेंटी फाइव आरपी पॉइंट्स के लिए और ये रिपीटेबल मिशन है week two only, spend hundred minutes in matches. तो दोस्तों अभी फिलहाल में वीक टू अनलॉक नहीं हुआ है क्योंकि अभी ईजेड मिशन लाइसेंस की वजह से वीक टू दिखाई दे रहा है, अभी वीक वन ही चल रहा है। तो ये मिशन आपका कब कंप्लीट होगा? तो दोस्तों ये मिशन आपका सत्ताईस अक्टूबर के बाद ही कंप्लीट होगा क्योंकि सत्ताईस अक्टूबर के बाद वीक टू अनलॉक होने वाला है। और ये मिशन आपको पता ही होगा, आपको बस मैचेस खेलने हैं या फिर गेम खेलते रहना है, फिर मिनट्स ऐड होंगे और आपको ये मिलते रहेगा। फिर नेक्स्ट मिशन है वन फिफ्टी आरपी पॉइंट्स के लिए और ये फ्रेंड बूस्ट है। फ्रेंड बूस्ट मतलब अगर आप आपके रॉयल पास के दोस्तों के साथ ये मिशन को कंप्लीट करोगे तो उन्होंने भी ये जो कहा है मिशन के अंदर वो कंप्लीट किया, तो आप देख सकते हो यहाँ जीरो आउट ऑफ फोर्टीन दिखा रहा है, तो आपके इसमें यहाँ ऐड हो जाएगा या फिर आपने भी किया उनके साथ तो उनके इसमें ऐड हो जाएगा। इसलिए मैं आपको सलाह दूंगा कि आप आपके रॉयल पास के दोस्तों के साथ ही ये मिशन को कंप्लीट करना। तो मिशन है eliminate fourteen enemies with assault rifle in Pochinki Erangel in classic mode. तो असॉल्ट राइफल्स आपको पता ही होंगे, अगर नहीं पता तो आपको मैं बता दूं, M four one six, A K M, M sixteen A four, SCAR-L, Groza, AUG. तो ये जो दोस्तों गन्स होते हैं ऑटो वाले, तो वो दोस्तों आपको चलाने हैं। कहा तो पोचिंकी के अंदर। तो आप देख सकते हो पोचिंकी के अंदर आपको जाना है और आपको ये गन से दोस्तों टोटल फोर्टीन एनिमीज मारने हैं, फिर आपका ये मिशन इजीली कंप्लीट हो जाएगा। और आपको मैंने बताया भी इसकी इजी ट्रिक ये है कि आपको आपके रॉयल पास के दोस्तों के साथ ये मिशन कंप्लीट करना है। फिर नेक्स्ट मिशन है सेवेंटी फाइव आरपी पॉइंट्स के लिए और ये फ्रेंड बोनस है, मतलब अगर आप आपके रॉयल पास के दोस्तों के साथ खेलोगे तो आपको एक्स्ट्रा आरपी पॉइंट्स मिलेंगे, मतलब thirty RP points extra, forty five RP points extra, जितने आप ऐड करोगे उतने, मतलब टोटल तीन आप ऐड कर सकते हो एक स्क्वाड के अंदर। तो फिर मिशन है eliminate fourteen enemies with M two four nine in classic mode. तो आप देख सकते हो ये है एम टू फोर नाइन, तो ये मशीन गन है, तो ये आपको कहाँ भी मिल जाएंगी। तो आपको क्या करना है दोस्तों, क्लासिक मैचेस खेलने हैं। आप इरेंगल खेल सकते हो, लिविक खेल सकते हो, आ, मिरामार खेल सकते हो, कौन सा भी खेलो। आपको बस दोस्तों इस गन से टोटल 14 एनिमीज मारने हैं। फिर नेक्स्ट मिशन है 75 आरपी पॉइंट्स के लिए और ये टीम बूस्ट है। मतलब अगर आप स्क्वाड के अंदर खेलते हो तो स्क्वाड में किसने भी ये किया तो भी आपके इसमें यहाँ ऐड हो जाएगा, इसलिए आप ये मिशन स्क्वाड के अंदर ही कंप्लीट करना। तो मिशन है eliminate players with vehicle four times with teammates in classic mode. तो दोस्तों आपको व्हीकल से चार एनिमीज को फिनिश करना है। नॉक आपको पता ही होगा, जिन लोगों को नहीं पता बता दूं, आप जब फर्स्ट टाइम दोस्तों अगर आप व्हीकल से एनिमी को कुछ लोगे तो वो नॉक हो जाएगा। फिर से आपको व्हीकल से उसे पूरा फिनिश करना है, फिर तब जाके ही दोस्तों आपके मिशन में ये काउंट होगा। तो इसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाई है, अगर आपको ये डिटेल में जानना है तो आप आई बटन पर इस वीडियो को देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी। फिर नेक्स्ट मिशन है 75 आरपी पॉइंट्स के लिए eliminate five enemies with DBS in classic mode. तो आप देख सकते हो ये है डीबीएस, तो एक शॉटगन है। तो इससे टोटल आपको पांच एनिमीज मारने हैं क्लासिक मैच के अंदर। तो आप रैंक के अंदर भी खेल सकते हो या फिर अनरैंक के अंदर। मैं कहूँगा आप अनरैंक के अंदर इरेंगल लगाओ, इरेंगल में आपको ये मिल जाएगी, बस पांच एनिमीज आप मारो। फिर नेक्स्ट मिशन है 75 आरपी पॉइंट्स के लिए eliminate five enemies with pistol in any mode. तो दोस्तों आपको पांच एनिमीज मारने हैं पिस्टल से। तो मैं कहूंगा आप क्या करो, अरीना लगाओ और अरीना के अंदर दोस्तों पिस्टल से एनिमीज को मारो, आपका ये मिशन इजीली कंप्लीट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट मिशन है 75 आरपी पॉइंट्स के लिए complete 20 quick draws in the cheer park. तो दोस्तों इस मिशन को कंप्लीट करने के लिए आपको cheer park के अंदर जाना है और cheer park के अंदर आप जैसे ही जाओगे तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ आपको बहुत सारे ये बंदे दिखाई देंगे, आप देख सकते हो। आपको बस इनके ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ quick draw का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, करो ए आर सिलेक्ट करके ओके करो। फिर दोस्तों आपको बस मैच खेलनी है, तो टोटल 20 बार आपको ऐसे मैचेस खेलने हैं, ईजिली आपका हो जाएगा और ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट मिशन है 75 आरपी पॉइंट्स के लिए eliminate 22 enemies with M seven six two in classic mode. तो दोस्तों आप देख सकते हो ये है M seven six two gun, तो इसे बैरल कहते हैं। तो, तो इससे दोस्तों आपको टोटल 22 एनिमीज मारने हैं क्लासिक मैच के अंदर। तो आपको मैं कहूँगा आप अनरैंक लगाओ और फिर दोस्तों लिविक लगा कर खेलो, आपको M seven six two gun मिल जाएगी, बस एनिमीज को मारो, आपका ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट मिशन है 75 आरपी पॉइंट्स के लिए eliminate 80 enemies with M sixteen A four in arena mode. तो दोस्तों आपको क्या करना है, अरीना के अंदर ये M sixteen A four gun से एनिमीज मारने हैं। और लास्ट का भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ उसी के साथ complete 12 matches with friends in arena mode. तो अरीना मोड के अंदर आपके दोस्तों के साथ आपको 12 मैचेस कंप्लीट करने हैं। तो ये दोनों भी काफ़ी ईजी है। आपको बस दोस्तों क्या करना है, आपको स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर अनरैंक के अंदर जाना है, फिर अरीना के अंदर आपको दोस्तों आपके दो इन गेम के दोस्तों के साथ 12 मैचेस कंप्लीट करने हैं, फिर आपका वो मिशन कंप्लीट हो जाएगा। और जो M16 का था तो उसके लिए आपको दोस्तों टीम डेथ मैच खेलने हैं। और आप क्या करो, यहाँ लोड आउट के ऊपर एक स्लॉट सिलेक्ट करो और यहाँ M16 गन को ऐड कर लो। आप देख सकते हो ऐसे ऐड करो और बस आप ये टीम डेथ मैच खेलते रहो, फिर आपका इजीली ये मिशन कंप्लीट हो। तो दोस्तों ये थे वीक टू के मिशन। तो इसे वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलता हूँ मैं आपको वीक थ्री के मिशन के वीडियो के साथ। Bye bye.